Mumbai में omicron के दो और केस मिलने के बाद महाराष्ट्र में संक्रमण बढ़ने का खतरा बढ़ गया है। उधर बेंगलुरु के एक स्कूल और कॉलेज में कोरोना विस्फोट हुआ है। ब्रिटेन में कल एक दिन में नब्बे omicron के मामले मिलने से हड़कंप मच गया है। अमेरिका के सत्रह राज्यों में उनतालीस केस ऐसे अब तक आ चुके हैं। इस बीच WHO आज Booster Dose और कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर बड़ी बैठक भी करने वाला है। दुनिया की सबसे बड़ी महामारी से जुड़ी हर अपडेट जानिए टॉप नाइन omicron अलर्ट में।
कोरोना के सबसे घातक वैरिएंट omicron के दो नए मामले mumbai में भी मिले हैं। दक्षिण अफ्रीका से लौटे mumbai के सैंतीस साल के पुरुष और अमेरिका से लौटी छत्तीस साल की महिला omicron से संक्रमित पाई गई है। दोनों का इलाज mumbai के अस्पताल में चल रहा है। इन दोनों केस को मिलाकर महाराष्ट्र में omicron के दस मामले मिल चुके हैं। देश में अब तक omicron के तेईस मामले सामने आ चुके हैं। कर्नाटक के बेंगलुरु के एक कॉलेज में कोरोना के नौ नए मामले मिलने से हड़कंप मच गया है। कॉलेज में एक सौ तिहत्तर सैंपल की जांच की गई थी। कॉलेज को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। वेरिएंट की पहचान के लिए संक्रमितों के सैंपल जीनोमिक सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए हैं। इससे पहले यहां के एक स्कूल में सौ से ज्यादा कोरोना के केस मिल चुके हैं। तेलंगाना के करीमनगर में भी एक मेडिकल कॉलेज में तैंतालीस छात्र कोरोना पॉजिटिव मिले थे। omicron संक्रमण के बढ़ते खतरे के बीच विदेश यात्रा से हैदराबाद पहुंचे जिन तेरह यात्रियों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया था, उनकी omicron वेरिएंट की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। तेलंगाना सरकार ने हाई रिस्क कैटेगरी वाले देशों से आने वाले यात्रियों के लिए एयरपोर्ट पर ही आर टी पी सी आर जांच अनिवार्य कर दी है। अभी तक हाई रिस्क कैटेगरी वाले देशों से अट्ठारह सौ से ज्यादा यात्री हैदराबाद आ चुके हैं। देश में omicron के खतरे के बीच दिल्ली एयरपोर्ट पर लगातार भारी भीड़ ने सरकार की चिंता बढ़ा दी है। विदेशों से खासकर हाई रिस्क कैटेगरी वाले देशों से आने वाले यात्रियों के एयरपोर्ट पर कोरोना जांच के लिए लंबी लाइन दिखाई दे रही है। इसको लेकर केंद्रीय विमानन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने बैठक बुलाकर एयरपोर्ट प्रशासन को व्यवस्था सही करने के निर्देश दिए हैं। आई सी एम आर और एन आई वी के वैज्ञानिक coronavirus के omicron वेरिएंट की स्टडी करने में लगे हुए हैं। omicron कितना खतरनाक है, ये कोरोना के दूसरे वेरिएंट से कैसे अलग है, इस पर कौन सा वैक्सीन कितना असरदार होगा, इन सभी बातों की पड़ताल के लिए वैज्ञानिक omicron संक्रमितों के सैंपल की जांच अलग से करेंगे। आई सी एम आर ने mumbai के डोंबिवली में omicron से संक्रमित शख्स का सैंपल जांच के लिए पुणे लेबोरेटरी भेजा है। omicron के बढ़ते खतरे के बीच भारत ने कोरोना वैक्सीनेशन में एक और रिकॉर्ड बनाया है। देश की आधी से ज्यादा आबादी को वैक्सीन के दोनों डोज लग चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने ट्वीट कर बताया कि देश की पिचासी फीसदी आबादी को वैक्सीन की पहली डोज लग चुकी है। अब तक वैक्सीन की एक सौ अट्ठाईस करोड़ डोज लगाई जा चुकी है। पी एम मोदी ने लोगों से वैक्सीनेशन की इस गति को बनाए रखने की अपील की है। पिछले चौबीस घंटे में ब्रिटेन में omicron के नब्बे नए केस मिले हैं। omicron संक्रमितों की संख्या दो सौ साठ पार हो जाने के बाद भी पी एम बोरिस जॉनसन ने कहा है कि लोगों को क्रिसमस मनाने की प्लानिंग कैंसिल करने की जरूरत नहीं है। लोगों को कोविड प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन करने की जरूरत है। इस बीच फ्रांस में कोरोना के खतरे को देखते हुए एक महीने के लिए नाइट क्लबों को बंद कर दिया गया है।
दुनिया में omicron के खतरे को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन के रणनीतिक सलाहकारों की आज वैक्सीनेशन और Booster Dose को लेकर बड़ी बैठक होने वाली है। इस बैठक में कोरोना के Booster Dose की खुराक की जरूरत को लेकर चर्चा होगी। इस बैठक में omicron से बचाव और वायरस के नए रूप और उसके असर पर भी बात होगी। दुनिया के कई देशों में Booster Dose लगाने की शुरुआत पहले ही हो चुकी है। दुनिया भर में कोरोना और इसके नए वेरिएंट omicron के बढ़ते मामले के बीच एक और भारतीय कंपनी को वैक्सीन के इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। जायडस की वैक्सीन उन राज्यों में अट्ठारह साल से ऊपर के लोगों को लगाई जाएगी जहां पहले से ही टीकाकरण की रफ्तार कम है। बिहार, पंजाब, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु को जायडस वैक्सीन की एक करोड़ खुराक दी जाएगी।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।